Hi friends, welcome back to Anita cooking. और आज अनीता के किचन में बनने जा रहे हैं बेसन के लड्डू। फाइबर और कार्बोहाइड्रेट से भरपूर है ये लड्डू, खाने में इतने ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं कि आप पूछिए मत। इन लड्डू को मैंने एकदम यूनिक तरीके से बनाया है और इन लड्डू को अगर आप इस तरीके से बनाते हो तो ये लड्डू इतने ज़्यादा पौष्टिक बनते हैं, बहुत ही ज़्यादा, और स्वादिष्ट भी बहुत ज़्यादा बनते हैं। और सबसे बड़ी खास बात तो इनकी ये होती है कि आप इन लड्डू को एक बार बनाकर महीनों तक स्टोर करके रख सकते हो। तो फ्रेंड्स, आज की अगर ये रेसिपी आपको पसंद आए तो आप मेरी रेसिपी को लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। तो चलिए चलते हैं लड्डू बनाने के प्रोसेस की ओर। लड्डू बनाने से पहले मैं आपको बूरा के बारे में बताना चाहूँगी। लास्ट टाइम मैंने लड्डू की रेसिपी अपलोड की थी यूट्यूब पर, तो बहुत सारे व्यूवर्स ने हज़ारों की तादाद में क्वेश्चन किया है बूरा के बारे में। तो ये बूरा होता है जिसको पाउडर शुगर बोला जाता है। अगर आप इसको घर पे बनाना चाहते हैं तो चीनी को पीस के बना सकते हैं, या फिर एक प्रोसीजर होता है जिसको हम चीनी से आ, इसकी एक चाशनी बनाकर तब इसका बूरा बनाते हैं। नहीं तो आप इसको अगर आप दुकान से लेने जाते हैं तो आप इसको वहाँ पर बूरा बोले या फिर तगार बोले, आपको बूरा आसानी से मिल जाएगा। तो चलिए अब लड्डू बनाते हैं। लड्डू बनाने के लिए मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है गैस स्टोव पर और गैस का फ्लेम कर दिया है लो टू मीडियम। टोटल बेसन हम यहाँ लो टू मीडियम फ्लेम पर ही भूनेंगे, हाई फ्लेम पर बिल्कुल भी नहीं भूनेंगे और लो फ्लेम पर भूनेंगे तो ज़्यादा टाइम हो जाएगा। तो ये मैंने यहाँ पर 250 ग्राम घी ले लिया है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर घी डालेंगे, घी को थोड़ा सा मेल्ट हो जाने देंगे। तो 250 ग्राम घी में से मैंने थोड़ा सा घी बचा लिया है। तो अब हम यहाँ पर डालेंगे बस आधा चम्मच, यानी कि दो बड़े टेबल स्पून, जो टेबल स्पून होती है वो भरकर हम यहाँ पर रिफाइंड घी डालेंगे ताकि हमारा घी जमे ना और लड्डू काफ़ी सॉफ्ट बने। हम यहाँ पर ज़्यादा रिफाइंड का इस्तेमाल नहीं करेंगे, घी घी में इन लड्डू को बनाएंगे। फिर उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल लिया है 400 ग्राम बेसन। 400 ग्राम बेसन के सामने हम यहाँ पर डालेंगे 50 ग्राम सूजी। ये मैंने बारीक वाला बेसन का इस्तेमाल किया है और ये बेसन राजधानी का है। तो राजधानी के बेसन के लड्डू बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। मैं जब भी बनाती हूँ लड्डू, चाहे मोटा बेसन हो चाहे बारीक बेसन हो, मैं हमेशा राजधानी का बेसन ही इस्तेमाल करती हूँ। इसके लड्डू बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं और कलर बहुत अच्छा आता है लड्डू में। फिर हम इसको इस तरीके से भून लेंगे। तो लगभग में यहाँ पर आपको 10 से 12 मिनट लगेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पर। तो बेसन हमारा काफ़ी सूखा सूखा दिख रहा है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, जो हमारा घी बचा हुआ था वो डाल देंगे। अगर यहाँ पर आप घी नहीं डालना चाहते तो आप स्किप कर दें, आपका मीठा यहाँ पर इतना ही कम लगेगा, मीठे यानी कि लड्डू आपके कम मीठे बनेंगे। तो मैं थोड़े से मीडियम से ही मीठे लड्डू बनाऊंगी। तो मैंने ये यहाँ पर घी डाल दिया है। अब फिर से हम इसको भूनना शुरू करते हैं। जैसे जैसे हम बेसन को भूनना शुरू करते हैं ये एक हलवे वाली फॉर्म में आ जाता है। इस तरह से देखिए, तो यानी ढलक सा जाता है, जो ये बैटर सा तैयार हो रहा है ये एकदम पतला पतला सा हो गया है। तो जैसे जैसे ये भुनता जाएगा एक तो उसका कलर चेंज होता जाएगा और दूसरा क्या होगा, इसमें बहुत ही स्वादिष्ट सी खुशबू आएगी। तो गैस का फ्लेम आप लो टू मीडियम ही रखें, मैं आपको फिर से बता रही हूँ। और यानी कि आप इसको धीरे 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 भूनते रहे तो आपको बेसन भूनने में लगभग यहाँ पर 15 से 18 मिनट लग ही जाएंगी 400 ग्राम बेसन को भूनने में।
तो ये देखिए इस टाइम बेसन हमारा परफेक्ट भुन चुका है। जब ये बेसन भुन जाता है अच्छे तरीके से तो इसमें बहुत सारी एयर सी बन जाती है और इसकी कंसिस्टेंसी काफ़ी पतली हो जाती है। आपको ये बिल्कुल भी छोड़ना नहीं है, लगातार चलाते ही रहना है। ये देखिए जैसे मैंने इसको थोड़ा सा आपको छोड़ के दिखा रही हूँ, गैस का फ्लेम लो कर दिया है मैंने, तो इसमें बबल से आ रहे हैं। तो अब हमारा बेसन लगभग में भुन ही चुका है। तो अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ एक कप, यानी कि सौ ग्राम तिल, वाइट वाली तिल मैंने लिए है यहाँ पर। तो आप चाहे तो तिल यहाँ पर स्किप कर सकते हैं, लेकिन अगर आप ये तिल डालोगे तो लड्डू आपके बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनेंगे। तो अलग अलग क्या भूनना है, मैंने सोचा है कि चलिए इसी बेसन के अंदर हम तिल को भी भून देते हैं, हल्का सा इनको ब्राउन कर लेते हैं। अब मैंने यहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को पहले से ही मिक्सी में अच्छे से ग्राइंड कर लिया, ये देखिए बारीक कर लिया मैंने। मोटा मोटा यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स को नहीं रखा है ताकि लड्डू में ना दिखे। मैंने इसको बहुत बारीक किया है ताकि ड्राई फ्रूट्स का बहुत अच्छा टेस्ट आए। ड्राई फ्रूट्स में मैंने काजू, बादाम, पिस्ता और थोड़ी सी किशमिश भी ले लिया, जिनको मैंने साथ में ही ब्लेंड यानी कि पीस लिया है। एकदम फाइन पाउडर भी नहीं बनाना है और बहुत ज़्यादा दरदरा भी नहीं रखना है, आपको एकदम थोड़ा सा बारीक सा बना लेना, जैसे सूजी होती है ना, कुछ इस तरीके से। फिर ये सब कुछ डालने के बाद इस टाइम हम गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे जब हम यहाँ पर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। तो यहाँ पर बेसन हमारा भुनकर परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब मैं यहाँ पर लास्ट में डाल रही हूँ दो चुटकी के करीब खाने वाला जो लड्डू वाला कलर आता है वो, ताकि हमारे लड्डू में बहुत ही अच्छा सा कलर आ सके। गैस मैंने यहाँ पर ऑफ कर दी है और ये देखिए हमारा बेसन भूनकर परफेक्ट तैयार हो चुका है। अब हम इसको 30 से 40 मिनट के लिए छोड़ देंगे। गर्मियाँ हैं तो आप इसको ज़्यादा टाइम के लिए छोड़ें और सर्दियाँ हैं तो 20-25 मिनट में ठंडा हो जाता है। तो ये देखिए मैंने इसको बीच-बीच में एक दो बार चला दिया है ताकि जल्दी से ठंडा हो सके। तो लगभग में यहाँ पर आधा घंटा हो चुका है और जो मैंने यहाँ पर उंगली को लगा के देखा है तो यानी हमारी स्किन बेसन को अच्छे से टच कर, कर पा रही है, तो यानी कि बेसन ठंडा हो चुका है। हमें बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं करना है और ये बहुत ज़्यादा गर्म में भी हमें बूरा को नहीं डालना है। फिर हम इस बेसन को किसी बड़े से बर्तन में निकाल लेंगे ताकि लड्डू आसानी से बांध सकें हम। फिर जो हमने ये बूरा लिया था, बूरा मैंने यहाँ पर लिया है 300 ग्राम। अब हम यहाँ पर 300 ग्राम बूरा, तगार या पाउडर शुगर हम इसमें डाल देंगे। हम यहाँ पर साबुत चीनी का इस्तेमाल नहीं करेंगे, चीनी को पीस के ही इस्तेमाल करेंगे। तो फिर इसको डालने के बाद पहले इसको थोड़ी सी स्पैचुला की हेल्प से मिला देंगे जितना हो सके। और ये जो मैंने लड्डू वाली रेसिपी यानी लड्डू वाली वीडियो जो दोबारा से अपलोड की है वो आपकी ही रिक्वेस्ट पे की है, क्योंकि जब मैंने लड्डू वाली पहले वीडियो अपलोड की थी काफ़ी आप लोगों ने पसंद की है, आपका बहुत बहुत ज़्यादा प्यार भी मिला है मुझे, तो इसीलिए मैंने ये किया। तो उसमें इतने सारे क्वेश्चन थे कि मैं परेशान हो चुकी हूँ आपके क्वेश्चनों के आंसर देते देते कि बूरा क्या है, बेसन कौन सा इस्तेमाल करें, इसमें सूजी कितनी डाली, ये वो बहुत सारे सवाल है आपके। तो ये मैंने आपको बहुत डिटेल से बताया है। तो इस तरीके से हम इस मिश्रण को मिला लेंगे जब तक ये मुठिया सी ना बनने लगे। तो जब ये मुठिया सी बनने लगती है तो समझ जाइए आपका मिश्रण परफेक्ट तैयार हो चुका है। ये देखिए अब इसके लड्डू को बांध के दिखाती हूँ आपको। तो बहुत इजी से ये लड्डू बंध रहे हैं, ये देखिए।
ये देखिए, तो बहुत ही परफेक्ट सा, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट सा लड्डू बहुत ईजी से बन रहा है। आप इसी तरीके से सारे लड्डू को बांध लीजिए। और हाँ, अब मैं आपको एक ख़ास बात और बताती हूँ। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके लड्डू आसानी से नहीं बन रहे हैं और वो खिल के जा रहे हैं, यानी फूटते हुए जा रहे हैं, तो आप क्या करोगे, दोनों हथेली से इस मिश्रण को बहुत ही अच्छी तरीके से रगड़ दोगे, यानी मसल दोगे। मसलोगे आप जब तक जब तक कि लड्डू आपका परफेक्ट ना बनने लगे। आप बिल्कुल भी मतलब घबराइए मत कि आपके लड्डू बन नहीं रहे हैं, आपके लड्डू ख़राब हो चुके हैं। आप कोशिश कीजिए लड्डू ज़्यादा से ज़्यादा बांध सको, एक बार नहीं, दो बार नहीं, तीन बार में आपके लड्डू बनाने ज़रूर आ जाएंगे, मुझे यकीन है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक के बाद एक मैंने यहाँ पर सारे लड्डू को बनाकर तैयार कर लिया है। ये लड्डू सदाबहार मिठाई होती है, हर फेस्टिवल पे चलती है और बारहमासी लोग इसको बहुत बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। हमेशा बहुत डिमांड में रहते हैं हमारे बेसन के लड्डू। और आप जानते हैं ये लड्डू मैंने किसके लिए बनाए हैं? ये लड्डू मैंने अपने मम्मी पापा के लिए बनाए हैं। मैं कल अपने मायके जाने वाली हूँ, तो ये लड्डू मैंने अपने मम्मी पापा के लिए बड़े प्यार से बनाए हैं। तो फ्रेंड, आप भी इन लड्डू को अपने घर पर बनाइए, अपनी फैमिली के लिए, अपने मम्मी पापा के लिए, जिसके लिए भी आपका मन हो उसके लिए आप इन लड्डू को बनाइए, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना।